Hello everyone, welcome to class 24। So guys, जैसा कि आप सभी को मालूम है, डेली सुबह सात बजे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है जहां पे हम लोग कवर करते हैं डेली इंपॉर्टेंट करंट अफेयर, जहां पे हम लोग इंडिया के लीडिंग न्यूज़पेपर है जो कि सारे कवर करते हैं। जैसे कि आप सभी को मालूम है कि अभी आज अपनी सेवन फिफ्टीन की क्लास है तो सेवन ट्वेंटी है जो कि हो चुके हैं एंड होपफुली आप सभी लोग जो है वो ज्वाइन कर लिया होगा आप सभी लोगों ने। चलिए तो है ना, चलिए तो जैसा कि आपको मालूम है आज डेट है दोस्तों फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर। हमेशा की तरह बहुत कुछ सीखने वाले हैं, बहुत कुछ जानने वाले हैं। आज द हिंदू न्यूज़पेपर की तो छुट्टी है। जो जब मैं सुबह पाँच बजे, जब मेरा टाइम होता है, द हिंदू नॉर्मली पाँच बजे के आसपास है जो कि ई न्यूज़पेपर के तौर पे आ जाता है, लेकिन आज नहीं आ पाया तो वो लेट हो गया, तो अपन भी लेट हो गए और साथ में द हिंदू अपने पास आज का अवेलेबल नहीं है, है ना। लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि जो द हिंदू के में जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो सारे के सारे इंडियन एक्सप्रेस और फाइनेंशियल एक्सप्रेस में होती है, तो फिर वहां से ज़्यादा न्यूज़ हो जाती है कंपैरेटिवली द हिंदू के। ऑलराइट, चलिए तो good morning, good morning everyone, good morning. Mohammad Fayaz बहुत दिनों बाद है जो कि लाइव क्लास में आए हैं। Good morning Kartik, Deepak, Akash, Suraj, Chetan, Sachin, good morning everyone. तो चलिए शुरुआत करते हैं। जैसा कि आपको मालूम है, ठीक है, फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर सुबह के सात बज के बीस मिनट हो चुके हैं और ये लाइफ चेंजिंग सेशन है हमेशा की तरह, जैसे कि मैंने आपको बताया है। आप ना सिर्फ exam के बारे में सीखते हो, आप उसके अलावा भी बहुत चीजें हैं जो कि यहाँ से सीखते हो। आज के सेशन के अंदर क्या-क्या होने वाला है, आज द हिंदू तो है नहीं, इंडियन एक्सप्रेस और फाइनेंशियल एक्सप्रेस से आप देख सकते हो आठ आर्टिकल्स हैं, जनसत्ता से एक है और तीन हम लोग बाकी सोर्सेज से कवर करने वाले हैं। तो नियर बाय नियर बाय बारह के आसपास टोटल आर्टिकल है जो कि हम लोग कवर करेंगे। आज के सेशन में environment, international relation, sports, science and tech, agriculture and polity, ये सारे के सारे टॉपिक हम लोग कवर करेंगे। कल के क्वेश्चन के बारे में बात करें तो कल मैंने आपसे पूछा था भुवन के बारे में, बताइए ये लगान वाला भुवन नहीं है पहले तो, हाँ बताइए मुझे, ये लगान वाला तो बिल्कुल भी नहीं है, <laughs> ऑप्शन में भी नहीं है आंसर तो, तो आपको बताना है कि ये भुवन एक्चुअली में है क्या। चलो तो भुवन क्या है, एक जियो पोर्टल है जो इसरो के द्वारा बनाया गया three D imaging capabilities India की थोड़ा एक्सप्लोर करने के लिए, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं। नेक्स्ट है कौन से, नेक्स्ट है यहाँ पे कि कौन से ऐसे एनिमल यहाँ पे जो कि एंडेंजर्ड स्पीशीज से बिलोंग करते हैं, ये आपको बताना है। आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए आपका सही आंसर हो जाएगा, great Indian bustard, musk deer, red panda, Asiatic wild ass, ये आपका सही जवाब है। नेक्स्ट है वर्ल्ड बैंक को लेकर। वर्ल्ड बैंक ने सॉल्ट प्रोजेक्ट के तहत आंध्र प्रदेश को कितने पैसे दिए, तो ये ठीक है आंसर क्या हो जाएगा, ढाई सौ मिलियन डॉलर आपका यहां पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
सत्यम यहाँ पे पूछ रहे हैं कि सर आज बहुत डीमोटिवेट फील कर रहा हूं, कल ग्रुप डी का आंसर की जो है वो देखकर। यार देखो बात ऐसी है कि मैं आपको हमेशा ही बोलता हूं कि आपकी जिंदगी का एक ये फेज है जो कि exam प्रिपरेशन का चल रहा है। आप अपना हंड्रेड परसेंट दो, ठीक है। अगर exam नहीं निकल पा रहा, गलतियां हो गई है, कोई बात नहीं, आप अगले साल या अगले छह महीने में जो भी exam हो रहा है आपका, जो रेलिवेंट exam है, है ना, जो गलती इस बार करी है उसको मत दोहराओ, कोशिश करो कि उस मिस्टेक को हटा के आप क्या कर सको, अगली बार आगे बढ़ सको, ठीक है। सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात। दूसरी बात ये कि ये प्रोसेस होता है यार ये भी exam का, आप मल्टीपल exam देते हो, बहुत बार लोगों का बहुत जल्दी exam क्रैक हो जाता है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि आपको कई साल तक मेहनत करनी पड़ती है। अब इसमें प्रॉब्लम फाइनेंशियल आती है तो अपनी कोई स्किल डेवलप कर लो, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बनाना, अपनी कोई टाइपिंग स्पीड अच्छी कर लो, कंटेंट मेकिंग अच्छी कर लो, कोई और काम सीख लो, सेल्स का सीख लो, मार्केटिंग का सीख लो, ताकि आप अपनी फाइनेंशियल लाइफ भी आगे बढ़ा सको और अपनी प्रिपरेशन भी साथ में कर सको। समझ गए? डीमोटिवेट मत हुआ करो, क्योंकि ठीक है ह्यूमन, हम लोग end of the day human है, जब कोई भी रिजल्ट आता है तो उस दिन तो डिमोटिवेट फील होता ही होता है, और ये ठीक है, मतलब कोई बात नहीं, एक दिन तो यार हम कोई आ, कोई ऐसा तो है नहीं कि है ना गौतम बुद्ध बन जाएंगे, ऐसा नहीं होता। एक दिन दो दिन डेफिनेटली एक ह्यूमन बिहेवियर है। आप क्या, मुझे भी रिजल्ट नहीं मिलेगा, मैं भी डिमोटिवेट हुआ करता था, है ना, लेकिन आप कितनी जल्दी कमबैक करते हो that is more important, है ना, वो वाली बात है। चलिए ठीक है, आगे बात करते हैं सॉल्ट प्रोजेक्ट के बारे में। 250 मिलियन डॉलर आपको यहाँ पे सही आंसर होगा। करंट अफेयर कैप्सूल बैच आपके सामने है जो कि 499 में आप ज्वाइन कर सकते हो। आ, एक साल का करंट अफेयर हम लोग 1000 के आसपास क्वेश्चन कर रहे हैं, ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा ब्रह्मास्त्र बैच आपके सीजीएल के लिए है, दो हजार रुपए में आप ज्वाइन कर सकते हो। इंडिया की बेस्ट एसएससी की टीम यहाँ पे प्रिपरेशन करवा रही है और मैं गारंटी देता हूँ बहुत सारे बच्चों का सिलेक्शन है जो कि इस वाले बैच में से होगा। class24 की ऐप आपको डाउनलोड करनी है, उसके बाद एसएससी में जाना है, ब्रह्मास्त्र में, और फिर यहाँ पे कोर्स के बारे में आप कंप्लीट डिटेल ले सकते हो। और सीजीएल और सीपीओ की टेस्ट सीरीज आप ज्वाइन कर सकते हो, बहुत ही अच्छी टेस्ट सीरीज है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको टेस्ट में जाना पड़ेगा, टेस्ट में जाने के बाद सीजीएल सीपीओ यहाँ पे सिलेक्ट करके आप बाय कर सकते हो, और पीडीएफ के लिए आप class24 की एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो। साथ में smile for all society dot O R G की वेबसाइट पर जाके आप वॉलंटियर का फॉर्म फिल कर सकते हैं और एक बच्चे की एजुकेशन भी स्पॉन्सर कर सकते हैं अगर आप जॉब करते हैं, अगर आपका कोई फ्रेंड जॉब करता है तो। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। आ, बहुत सारे बच्चों को ये भी एक लाइफ में प्रॉब्लम होती है कि लॉयल्टी इश्यूज होते हैं, है ना। उनका कोई रिलेशनशिप था किसी के साथ में, कोई गर्लफ्रेंड थी, कोई बॉयफ्रेंड था, लेकिन क्या हुआ, सर्कमस्टेंसेस ऐसे हो गए कि किसी को अलग होना पड़ा। उसके बाद में बस वही तेरे नाम वाले सलमान खान बन जाते हैं बहुत सारे लोग, और same with the girl also, है ना, उनके भी कहानी जो है वो कुछ इसी प्रकार से हो जाती है। लेकिन जिंदगी में एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा कि you can not control someone's royalty, आप कभी भी किसी की रॉयल्टी को कंट्रोल नहीं कर सकते हैं जिंदगी में, कोई फर्क नहीं पड़ता आप उनसे कितने अच्छे रहे हो, आप उनसे कितने, आपने उनकी हेल्प करी हो, आपने उनको बहुत अच्छा ट्रीट किया हो, रेस्पेक्ट दी हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। और ये सबकी जिंदगी में होता है। You are not the only one जिनके साथ में ये हुआ है। मेरे भी ऐसे बहुत सारे पहले रिलेशन थे, चाहे वो दोस्त हो, जरूरी नहीं गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के रिलेशन ही हो, आपके दोस्त भी हो सकते हैं, है ना। बट आपने उनके साथ बहुत टाइम स्पेंड किया होगा, बहुत टाइम लगाया होगा, जिंदगी के बहुत इंपॉर्टेंट, फ़ेज उनके साथ में लाइफ में जिया होगा। But even though you can not control someone's royalty, कभी भी ये उम्मीद मत लगाना किसी के से कि आप किसी के रॉयल्टी कंट्रोल कर सकते हो। जितना उम्मीद कम रखोगे उतना ही ज्यादा लाइफ के अंदर हैप्पीली जी पाओगे और दिक्कत नहीं आएगी। समझ गए? चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट चलते हैं। ये द हिंदू का न्यूज़पेपर है, no pages found for this date. आज फिफ्टींथ ऑफ अक्टूबर, सुबह तो मिला नहीं, हो सकता है बाद में आ गया हो, लेकिन सुबह था नहीं जब अपन ने चेक किया। इंडियन एक्सप्रेस के बारे में बात करते हैं, बात एक ही है क्योंकि वो सारे न्यूज हम लोग यहाँ पे कवर कर लेंगे। तो सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पे एक यूएपीए के तहत एक और डीयू के एक्स प्रोफेसर है, उनका केस था जो कि सुप्रीम कोर्ट ने उनको बरी कर दिया। यहाँ पे बात करी गई है सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको सैटेलाइट है जो कि नजर आ रही होगी। हम लोग 36 सैटेलाइट है जो कि इसके अंदर लेके जाने वाले हैं। कौन सा ये जीएसएलवी मार्क थ्री, ये फर्स्ट टाइम होने वाला है कि किसी प्राइवेट कंपनी के कोई सैटेलाइट है जो कि हम लोग जीएसएलवी मार्क थ्री से लेके जाने वाले हैं। बड़ा दिन है, इसके बारे में बात करेंगे डिटेल में। इसके अलावा आईआईटीज दोस्तों इंदिरा इंडिया के बाहर भी ओपन होने वाली है, उसके बारे में भी बात करेंगे। चलिए बाकी तो कुछ खास नहीं, यहाँ पे ज्ञानवापी केस है, यहाँ पे आरबीआई के लेकर है, और यहाँ पे आईएनएस अरिहंत ने सक्सेसफुली दोस्तों टेस्ट फायर किया बैलिस्टिक मिसाइल को। अरिहंत हमारा, अरिहंत हमारा खुद का डोमेस्टिकली प्रोड्यूस्ड है, है ना, हमारी खुद की सबमरीन है, तो इसने अभी सक्सेसफुली बैलिस्टिक मिसाइल टेस्ट है जो कि कंडक्ट किया गया है। हिमाचल के अंदर इलेक्शन 12 नवंबर को, वो यहाँ पे डेट है जो कि आई है। यहाँ पे एक मर्डर केस के बारे में बताया गया है। ऑलराइट, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसरो का जीएसएलवी मार्क थ्री जो कि 36 सैटेलाइट है जो कि लॉन्च करने वाला है, और कौन सी कंपनी की लॉन्च कर रहा है, वन वेब कम्युनिकेशन। ये वन वेब कम्युनिकेशन दोस्तों उसी तरीके की कंपनी है जिस तरीके की स्टारलिंक है एलन मस्क की। स्टारलिंक, वन वेब, ये लोग क्या कर रहे हैं कि आज भी आपको मालूम है कि दुनिया में 50-55% लोग ही हैं जिनके पास इंटरनेट अवेलेबल है। आज भी पचास पर चालीस से पचास परसेंट जनता दुनिया में जो है उनके पास इंटरनेट एक्सेसिबल नहीं है, समझ गए। तो ये लोग क्या कर रहे हैं, हमारे स्पेस के अंदर एक हजार डेढ़ हजार किलोमीटर ऊपर जो है वो सैटेलाइट जो है वो छोड़ रहे हैं। उन सैटेलाइट के थ्रू इंटरनेट जो है ना वो आपके हर जगह पे पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं, समझ गए। तो अभी जैसे कि अगर मैं वन वेब की बात करूं तो इन्होंने साढ़े पांच सौ सैटेलाइट है जो कि ये लोग स्पेस में लेके जाएँगे इस साल के एंड तक, और फिर उससे इंटरनेट है जो कि अवेलेबल करवाएंगे। उसी प्रकार से स्टारलिंक ने तो ढाई हजार सैटेलाइट के लिए बोला है कि वो ढाई हजार सैटेलाइट भेजेंगे और चाहे अफ्रीका का कोई जंगल हो, चाहे माउंटेन हो, कोई पहाड़ हो, सब जगह पे आपको इंटरनेट है जो कि अवेलेबल करवाएंगे। अभी इंडिया में स्टारलिंक को लाइसेंस नहीं मिला है, लेकिन आने वाले टाइम पे उसको मिल जाएगा। कई लोग इंटरेस्टेड भी हैं। तो ये वन वेब जो कम्युनिकेशन कंपनी है ये यूके की कंपनी है, बैंकरप्ट हो ही गई थी ऑलमोस्ट, लेकिन फाइनली दोस्तों इसको यूके की गवर्नमेंट ने और प्लस अपना भारती एयरटेल ने, इन दोनों ने दोस्तों इसको बचा लिया और वापस इन्वेस्टमेंट किया और वापस से राइज कर रही है और ये कंपीट कर रही है किसको, स्टारलिंक को। समझ गए? तो अब पहली बार ऐसा हुआ है कि हमारा मार्क थ्री जो है वो किसी प्राइवेट प्लेयर के लिए सैटेलाइट भेज रहा है और वो कौन सी कंपनी है, वन वेब कम्युनिकेशन है। तेईस अक्टूबर को ये लोग भेज रहे हैं और छत्तीस सैटेलाइट है जो कि हम लोग लॉन्च कर रहे हैं। ठीक है गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हैं आंध्र प्रदेश श्री हरिकोटा से हम लोग लॉन्च करने वाले हैं। और ग्लोबल कमर्शियल लॉन्च व्हीकल का जो देखो ये बहुत बड़ा मार्केट है। आपको अभी मैं आने वाले आगे वाले जो आर्टिकल्स है उसमें बताऊंगा मैं आपको कि इंडियन स्पेस मार्केट कितना बड़ा होने वाला है, तो काफी बड़ा बिलियंस ऑफ डॉलर का होने वाला है। तो अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, global commercial launch service market में भी अपने आप को लॉन्च कर रहे हैं ताकि पैसा भी कमा सके हमारा इसरो, प्राइवेट प्लेयर्स की भी ये भेज के। ठीक है गाइस, तो ये L V M three one web India ये मिशन है। ठीक है, यहाँ पे ये L V M three M two one web India, तो ये मिशन है जो कि शेड्यूल किया जा रहा है तेईस अक्टूबर को लॉन्च करने के लिए और इसमें कई सारे सैटेलाइट्स है जो कि कैप्सूल के साथ में असेंबल है जो कि करे गए हैं। ठीक है, चलिए, और, और हमारे यहाँ पे एक कंपनी है न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड, मालूम है न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड क्या काम करती है? जैसे कि एंथ्रेक्स जो काम करती है, ये प्राइवेट प्लेयर्स, ये प्राइवेट प्लेयर से बात करके उनके रॉकेट लॉन्चिंग हमारे द्वारा करवा के हम लोग पैसे कमाने की कोशिश करते हैं, रेवेन्यू जनरेट करने की कोशिश करते हैं। ठीक है गाइस, तो ये फर्स्ट टाइम है इंडिया का जो हैवीएस्ट रॉकेट है वो कमर्शियल लॉन्च के लिए यूज किया जा रहा है। अभी तक अगर आप बात करोगे तो हमने पहले भी दोस्तों 345 फॉरेन सैटेलाइट से 36 कंट्रीज की जो कि लॉन्च करी है। मेजरली हम लोग पीएसएलवी से लॉन्च करते हैं वैसे तो, है ना, और फॉरेन कंट्रीज की तो काफी सैटेलाइट है जो कि लॉन्च करी है हमने, और है ना मेजरली जिसमें अभी 2017 में पीएसएलवी सी थर्टी सेवन मिशन भी था जिसके द्वारा हमने 104 सैटेलाइट है जो कि लॉन्च करी थी, जिसमें से 101 फॉरेन सैटेलाइट थी, है ना। और जीएसएलवी की हमने मार्क थ्री जो है वो लॉन्च करी है, जिसके अंदर हमने अभी चंद्रयान दो मिशन है वो भी हम लोग है ना कैरी किया था हमने, और इसके अलावा भी कई बड़े-बड़े जो मिशन है वो हम इसी के द्वारा लॉन्च कर रहे हैं। ठीक है, बाकी हमने कल पीएसएलवी, जीएसएलवी, एएसएलवी इन सब के बारे में भी कल के ही वीडियो के अंदर हमने बात करी थी, तो वो भी आपने देख लिया होगा। चलो ठीक है, आगे बात करते हैं आईआईटीज को लेकर। देखो इंडिया में तो आईआईटीज है ही है, है ना, हमारे लिए बहुत ही प्रेस्टिजियस है, और आईआईटीज, एम्स, ये हमारे बहुत ही जेएनयूज है, बीएचयू है, ये बहुत ही प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूट माने जाते हैं मतलब, और आईआईटीज तो क्या डेफिनेटली है। तो अब हम लोग क्या कर रहे हैं दोस्तों, हम लोग इंटरनेशनली भी आईआईटीज को लॉन्च करने की कोशिश कर रहे हैं कई सारे कंट्रीज में, जैसे कि हम लोग एक अबू धाबी के अंदर, तंजानिया में और मलेशिया में, तीन कंट्रीज के अंदर हम लोग क्या कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि किसी प्रकार से हम लोग आईआईटीज को लॉन्च कर दें। ठीक है, एक बार गाइस वीडियो को शेयर कर देना, एक बार शेयर कर देना वीडियो को ताकि और भी बच्चे ज्वाइन कर सके। अब देखोगे अगर आप अब बोलोगे आपके सर तंजानिया के अंदर तो कोई आईटी का कोई है ही नहीं काम वहां पे, सीएसआईटी का आ, है ना, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन और इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन, ये सब जो भी अपनी सिविल इंजीनियरिंग, ये सब जो अपनी मेजरली इंडिया में जो ब्रांचेस चलती है ना, वो जरूरी नहीं कि सेम ब्रांचेस बाहर ओपन की जाए। जैसे कि तंजानिया है, वहां पे मिनरल्स का बहुत काम होता है, तो हम लोग वहां पर क्या करेंगे, जो कोर्सेज ऑफर करेंगे ना तंजानिया में, वो मिनरल्स है ना, मेट्रोलॉजी, डाटा साइंस, इन सब के कोर्सेज लॉन्च करेंगे। तो जहां पे जैसी रिक्वायरमेंट है वहां के कोर्सेज वहां पर हम लोग लॉन्च करेंगे। इंडिया आपको मालूम है सॉफ्टवेयर के अंदर हम लोग बहुत काम करते हैं, इसलिए हमारे यहाँ पे आईटीसीएस बहुत फेमस है और एवरेज पैकेज भी आईआईटीएस के अंदर ठीक ठाक मिल जाता है इस वजह से। ठीक है, तो आईआईटी दिल्ली की बात करें, which will have a campus in Abu Dhabi, UAE के साथ में मिलकर काम कर रहे हैं, और साथ में मद्रास, आईआईटी दिल्ली और हमारी खड़गपुर, ये तीनों मिलकर जो क्या कर रही है, ये आपके मलेशिया के अंदर काम कर रही है। सबसे पहले आईआईटी खड़गपुर ही इंडिया के अंदर स्टैब्लिश हुआ था, मालूम होगा आपको 1951 के अंदर, है ना। उसके बाद में फिर बॉम्बे बना था 58 के अंदर, फिर मद्रास बना था 59 में, एंड सो ऑन। आज के टाइम पे 23 सिटीज के अंदर 23 आईआईटीज हैं जो कि आपको देखने को मिलते हैं, है ना। हाँ, और बजट 8000 करोड़ के आसपास का बजट है जो कि टोटल होता है। ओके, जरूरत हमारे यहाँ पे मतलब कम से कम दो सौ ढाई सौ आईआईटीज होने चाहिए, तब जाके कॉलेजेस में अच्छा कुछ इनपुट हो, मतलब अच्छी चीजें सीखने को मिले और सच में हर ज्यादातर बच्चों को थोड़ा बेनिफिट मिले। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं, नेक्स्ट चलते हैं जो कि है पेज नंबर 15। यहां पे बात करेंगे किसके बारे में, एनजीटी के बारे में। दोस्तों एनजीटी ने कर्नाटका जो गवर्नमेंट है उसके ऊपर 500 करोड़ का फाइन है जो कि ठोक दिया। और क्यों ठोका है? क्योंकि उन्होंने एक बहुत, बहुत एक अच्छी लेक थी बेंगलुरु लेक, उसको प्रोटेक्ट करने के बजाय उसको पूरी तरीके से डिवास्टेट कर दिया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ओके, तो यहाँ पे बेंगलुरु लेक है, है ना, चंदापुरा लेक बोलते हैं इसको। 2021 के अंदर इंडियन एक्सप्रेस के अंदर ही रिपोर्ट आई थी कि आसपास जो है ना वो पूरी लेक है जो कि लोग एंक्रोच कर रहे हैं, बर्बाद कर रहे हैं, बहुत सारे वेस्ट डाल रहे हैं। तो इन्होंने क्या किया, सुओ मोटो कॉग्निजेंस लिया, है ना। ट्रिब्यूनल जो है एनजीटी जो अपना नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, जो कि जिसके पास पावर है कि वो इन्वायरमेंट से रिलेटेड कोई भी फैसले ले सकता है, काम कर सकता है। दुनिया में दोस्तों ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बाद तीसरा कंट्री इंडिया था जिसने स्पेशली इन्वायरमेंट के लिए कोई बॉडी है जो कि बनाई थी, जिसको पावर भी दी गई थी खुद काम करने के लिए। 2010 के अंदर हमने एनजीटी का फॉर्मेशन है जो कि किया था, आदर्श कुमार गोयल अभी इसके हेड है, काफी अच्छा काम करता है। कई बार हम लोग एनजीटी के बारे में पढ़ते हैं। और एनजीटी को क्यों बनाया गया? क्योंकि आर्टिकल 21 Right to life and personal liberty, right to life. Life अच्छी कब होगी? तब अच्छा एनवायरनमेंट होगा। तो ये सरकार की दोस्तों क्या है, जिम्मेदारी है कि भारत के और हमारे हर एक सिटीजन को क्या करे, एक अच्छा एनवायरनमेंट दे। एनवायरनमेंट के लिए आपको कोई बॉडी चाहिए जो कि काम कर सके, तो इसलिए एनजीटी का फॉर्मेशन है जो कि किया गया। अब ये सुओमोटो कॉग्निजेंस का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है जब आपको कोई कंप्लेन नहीं करे, आप आगे से ही कोई एक्शन लेते हो तब। समझ गए मेरी बात? अरे भाई अगर मर्डर हो जाता है तो किसी के कंप्लेन करने की जरूरत पड़ती है क्या? पुलिस क्या करती है, खुद काम करती है, है ना। सुओमोटो कॉग्निजेंस होता है उसको, खुद जब आप आगे से काम करते हो कंप्लेन की जरूरत नहीं हो। आप बोलोगे नहीं नहीं मर्डर हुआ है, किसी ने कंप्लेन तो करी नहीं, क्यों पुलिस आई है? ऐसा नहीं होता भाई। <laughs> ठीक है, क्रिमिनल लॉ के अंदर जब क्राइम होता है तो पुलिस आगे से आती है, आपको रिपोर्ट करने की जरूरत नहीं होती है। तो ऐसे ही जब इन्वायरमेंट का कोई मुद्दा होता है तो एनजीटी के पास में पावर है कि वो आगे से एक्शन ले सकती है। तो इन्होंने इंडियन एक्सप्रेस की एक रिपोर्ट है जो कि पढ़ी थी 2021 के अंदर चंदापुरा लेक की, तो उसी की रिपोर्ट के बाद में इन्होंने एक्शन है जो कि लिया और 10 तारीख को अभी जो है एनवायरमेंटल कंपनसेशन 500 करोड़ रुपए का जो है दोस्तों लगा दिया, ताकि चंदापुरा लेक को वापस से रीस्टोर कर सके। ये कंपनसेशन दोस्तों सरकार कहां से एडजस्ट करेगी? ये कंपनसेशन करेगी आपके आ, जो भी जिन्होंने एंक्रोच किया हुआ है, जो ऑफिशियल्स हैं, जिन्होंने एनवायरमेंट के आसपास, इसके आसपास कुछ ऐसा काम कर रखा है जो नहीं होना चाहिए, है ना। तो ये लोग भी फाइन लगाएंगे एक दूसरे के ऊपर और उसके बाद में ये पैसा है जो कि कलेक्ट होगा। उसका टाइम पीरियड भी दिया है, एक या दो महीने का टाइम पीरियड कुछ ऐसा दिया है, उसके अंदर ये पैसा है जो कि इनको जमा करवाना पड़ेगा। और ये पैसा एनजीटी के पास में ना जाके अथॉरिटीज के पास में जाएगा जो एनवायरमेंट की है, और जहां पे इसको वापस से रीस्टोर करने का काम है जो कि किया जाएगा। तो ये फाइन जो है ना वो वापस से उस जगह को प्रोटेक्ट करने के लिए, उसको ध्यान रखने के लिए, रीस्टोर करने के लिए काम में लिया जाता है। समझ गए? चलिए आगे बात करते हैं, अब एनजीटी के बारे में बात करते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया 2010 में बनाया गया था ताकि जो स्पेशली जो केसेस है related to environment protection, conservation, उसके ऊपर काम कर सके। ठीक है, थर्ड कंट्री बना दुनिया में इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड के बाद में। और 6 मंथ के अंदर जो भी केसेस है उसको डिस्पोज करना जरूरी होता है। 5 जगह पे इसका ऑफिस है, दिल्ली तो प्राइमरी है, उसके अलावा भोपाल, पुणे, कोलकाता, चेन्नई यहां पर भी देखने को मिलता है। एनजीटी का स्ट्रक्चर क्या होता है? एक चेयरपर्सन होते हैं, जुडिशियल मेंबर्स होते हैं और इसमें expert मेंबर होते हैं। समझ गए? कितने टाइम तक के लिए ऑफिस होल्ड करते हैं? या तो 3 साल या फिर 65 ईयर, जो भी पहले हो जाए, और वापस से रीअपॉइंटमेंट इसमें नहीं होता है। समझ गए? चेयरपर्सन जो होता है एनजीटी का, वो सेंट्रल गवर्नमेंट कंसल्टेशन करती है हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के साथ में, उसके बाद में अपॉइंटमेंट है जो कि होता है। सेंट्रल गवर्नमेंट की एक सिलेक्शन कमेटी है दोस्तों, वो जुडिशियल मेंबर और expert मेंबर को अपने हिसाब से अपॉइंट है जो कि करती है। 10 या फिर मैक्सिमम 20 है ना, जुडिशियल मेंबर या फिर expert मेंबर है जो कि मेंबर है जो कि हो सकते हैं, है ना। चलिए संडे को, हाँ कल संडे है ना, कल अपन लोग क्लास करेंगे। कल अपन लोग किस टाइम पे क्लास करें?
कल करते हैं क्लास 11 बजे के आसपास, 10-11 बजे के आसपास करते हैं क्लास। टाइमिंग मैंने अभी डिसाइड नहीं करी है, लेकिन कल 10-11 बजे के आसपास जो है अपन एक क्लास करते हैं, डोंट वरी, ठीक है। हाँ, यूट्यूब पे करेंगे, कॉन्स्टिट्यूशन की करेंगे, जो कि हम लोग हम, आ, हर उस पे करते हैं ना वीकेंड के ऊपर। चलिए, तो कई सारे लॉज है जिसको लेकर दोस्तों एनजीटी काम करता है, जैसे कि वाटर पोल्यूशन एक्ट 1974 में आया, water pollution prevention and control and pollution cess 1977, forest act 1980 paper में पूछते हैं कि कौन से साल आया था ये, एयर पोल्यूशन 81 में, एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 और बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट 2002, ये सारे के सारे जरूरी एक्ट हैं जिनके ईयर आपको याद होने चाहिए। बहुत ही सिंपल है वैसे याद करना, जैसे कि वाटर 74 है, एयर 81 है और एनवायरमेंट 86 है, ठीक है, बायो और बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी 2002 है। तो इस तरीके से आप याद कर सकते हैं, ठीक है गाइस। चलिए आगे बात करते हैं। इसी के पेज के ऊपर ये वाले के अलावा एक और इंपॉर्टेंट न्यूज है जो कि डिफेंस एक्सपो को लेकर है। तो डिफेंस एक्सपो दोस्तों 13,000 करोड़ रुपए है जो कि डिफेंस के अंदर हम लोग एक्सपोर्ट को क्रॉस कर चुके हैं और गुजरात को अभी पांचवा एयरबेस भी मिलने वाला है। आपको मालूम है कि हमने डिफेंस एक्सपो की शुरुआत दोस्तों बहुत पहले कर दी थी, लेकिन आ, 2020 के अंदर लखनऊ के अंदर हुआ था, है ना, जहां पे कॉरिडोर बनाने की बात करी गई थी डिफेंस की। और अभी 2022 के अंदर कहां पे, गांधीनगर के अंदर दोस्तों क्या करवाया जा रहा है, डिफेंस एक्सपो है जो कि करवाया जा रहा है, ठीक है गाइस। सेकंड और साथ में ही हम लोग second India Africa defence dialogue भी हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं। 25 देशों के डिफेंस मिनिस्टर आएंगे डिफेंस एक्सपो के अंदर, 18 तारीख को स्टार्ट होगा, पीएम मोदी इसको इनॉग्रेट करेंगे। और साथ में एक नया एयरफोर्स का बेस गुजरात में पांचवा जो है वो बन रहा है, इसको भी इनॉग्रेट कर रहे हैं। कहां पे, देसा के अंदर। ये आपको इंडो पाक बॉर्डर के पास में ही मिलेगा। इससे पहले गुजरात में वडोदरा, जामनगर, भुज और नलिया नाम की जगह कच्छ डिस्ट्रिक्ट में, ये पांच चार जगह पे आपको अपना एयरबेस है जो कि देखने को मिलता है। समझ गए मेरी बात? इसके अंदर हमारे यहाँ पे जो इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन के जो कंट्रीज है, इंडियन ओशन के जो पास वाले, वो सारे भी आएंगे, उनके भी सारे डिफेंस मिनिस्टर आएंगे, उनके साथ में भी एक कंक्लेव है जो कि हम लोग कर रहे हैं, अफ्रीकन कंट्रीज के साथ में कर रहे हैं, और साथ में फिर दुनिया के सारे देशों के डिफेंस मिनिस्टर या रिप्रेजेंटेटिव तो डिफेंस एक्सपोर्ट के अंदर, एक्सपो के अंदर आने ही वाले हैं। समझ गए? तो अभी तक हमने दोस्तों जो डिफेंस में हमने थोड़ा काफी अच्छा काम किया है। एक्सपोर्ट में हम लोग क्या करते हैं कि डिफेंस एक्सपो में हमारे खुद के जो इक्विपमेंट है वो भी दिखाते हैं, उनकी कैपेबिलिटीज भी बताते हैं। तो फिर क्या होता है, दुनिया के जो छोटे मोटे देश हैं जिनको चाहिए है ना कुछ भी डिफेंस रिलेटेड, वो हमसे डील करते हैं और हम उनको बेचते भी हैं। सबसे इंटरेस्टिंगली बात पता है क्या है कि हमारा जो डिफेंस एक्स, अब एक्सपोर्ट के अंदर जो हमने 13,000 करोड़ रुपए का जो एक्सपोर्ट किया है, इसमें जो सबसे मेजर पार्टनर है जिसमें सबसे ज्यादा पैसे हमने कमाए वो यूएसए से कमाए हैं। अब आप बोलोगे सर यूएसए को क्या जरूरत है, तो बिल्कुल डेफिनेटली आपकी बात सही है। यूएसए को हम लोग बड़े-बड़े मिसाइल, एयरक्राफ्ट ये सब तो नहीं बेच सकते, लेकिन जो छोटे छोटे इक्विपमेंट होते हैं ना डिफेंस के, जो छोटे छोटे मैन्युफैक्चरिंग इक्विपमेंट होते हैं, वो सारे के सारे हम लोग क्या करते हैं, यूएसए को बेचते हैं और मैक्सिमम हमने वहीं पर ही बेचे और पैसे कमाए हैं। ठीक है गाइस, तो यूएस हमारे यहाँ पे क्या है, बिगेस्ट इंपोर्टर है हमारे डिफेंस के प्रोडक्ट के। ठीक है, चलिए ये बात ध्यान रखिएगा, पिछले चार सालों का यहाँ पे आठ गुना है जो कि डिफेंस का एक्सपोर्ट हो गया है हमारा, तेरह हजार करोड़ तक है जो कि वो पहुंच गया और आगे इसको तीस हजार करोड़ तक करने की बात की जा रही है। ठीक है गाइस, यूएस के अंदर हमने सप्लाई किया है पार्ट्स, कंपोनेंट्स, सब असेंबली, कई सारे प्लेटफॉर्म्स की। इसके अलावा फिलीपींस हो गए, अर्मेनिया हो गया, Israel, South East Asian countries है ना, ये सब भी हमारे साथ में मिलकर काम कर रहे हैं, आपको मालूम ही है, है ना, कई सारे डील कर रहे हैं हम लोग। चलिए ये क्या हो गया भाई, क्या कर रहे हो ये, ये कौन है चश्मे वाला? रोल नंबर उनतीस अभिषेक कुमार सर। सीजीएल के लिए कितने मंथ का करंट अफेयर पढ़ना पड़ेगा? सीजीएल के लिए आपको एक साल का करंट अफेयर है जो कि पढ़ना पड़ेगा और करंट अफेयर का कैप्सूल बैच चल रहा है, ज्वाइन कर लेना उसको, पांच सौ रुपए का ये, लेकिन आपके एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। क्या कॉपी पेस्ट करते रहते हो यार, ओ बाप रे इतने सारे। <laughs> चलो आगे बात करते हैं, नेक्स्ट चलते हैं जो defence exhibition organisation, defence expo जिसको हम लोग कहते हैं, है ना, ये हमारी एक ऑर्गेनाइजेशन है दोस्तों, डिफेंस एग्जीबिशन ऑर्गेनाइजेशन, जो कि डिफेंस एक्सपो करवाती है। 1981 में इसकी शुरुआत हुई थी, है ना, इसलिए किस लिए हुई थी, ताकि हम लोग भी डिफेंस को, डिफेंस में पैसे हैं जो कि कमा सके, प्रमोट कर सके एक्सपोर्ट हमारे इंडियन डिफेंस इंडस्ट्री का। ठीक है, चलिए तो यहाँ पे आप देख सकते हो लास्ट वाला लखनऊ के अंदर हुआ था और पहली बार नॉर्दर्न स्टेट में हुआ, वरना दिल्ली के अंदर करवाया जाता था नॉर्मली इसको, है ना। इन्वेस्टमेंट क्रिएट करने के लिए डिफेंस कॉरिडोर भी बनाने की बात करी गई। अभी दोस्तों गांधीनगर के अंदर होगा और इस बार थीम क्या रखी गई है, पाथ टू प्राइड, ये थीम है जो कि रखी गई है, समझ गए। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट पेज की तरफ, पेज नंबर 14। यहां पे हम लोग बात करेंगे किसके बारे में। यहाँ पे बहुत ही इंटरेस्टिंग न्यूज है, पेपर के लिए कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है ये वाली न्यूज, लेकिन बहुत ही इंटरेस्टिंग है। एक ऐसा गांव हमारे यहाँ पे भी है, वैसे इंडिया में भी, मैं नाम तो भूल गया, हमारे इंडिया में भी एक ऐसा मध्य प्रदेश या छत्तीसगढ़ में एक गांव है जहां पे सारे जुड़वा लोग देखने को मिलते हैं। हर घर के अंदर दो दो जुड़वा लोग हैं, ट्विंस है, मतलब सेम शक्ल के लोग हैं। तो बहुत ही अजीबोगरीब बात है, मतलब साइंस के अकॉर्डिंगली इसको डिफाइन करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है, है ना। लेकिन अफ्रीका के अंदर भी ऐसा ही है, लेकिन हमारे यहाँ पे हम इस चीज़ को प्रमोट करते हैं, हम इस चीज़ को कभी भी गलत नहीं समझते। ट्विंस अगर हो रहे हैं तो लोग एक्सेप्ट करते हैं, घर वाले, फैमिली, पड़ोसी अड़ोसी, सब लोग, मतलब उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अफ्रीका में दोस्तों चलन थोड़ा अलग है। वहां पे पता है क्या होता है, अगर आपके डबल बच्चे हो गए तो उनको अबंडन कर देते हैं, उनको निकाल देते हैं, उनको मतलब उनको बिल्कुल उनको एक्सेप्ट करना बहुत मुश्किल हो जाता है। बहुत ही अजीब सी कस्टम है जो कि वहां पर है। इसीलिए दोस्तों वो लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं इस बार कि इस बार फेस्टिवल से जो कि बना रहे हैं, तो ब्लेसिंग फ्रॉम गॉड ये नाम दिया गया है। नाइजीरिया के सिटी है जहां पे ट्विंस ऑलमोस्ट हर एक फैमिली के अंदर देखने को मिलते हैं। और ये देख रहे हो आप, ये सेलिब्रेट करते, अब इसको क्या कर रहे हैं, फेस्टिवल के तौर पे सेलिब्रेट कर रहे हैं। और यहाँ पे इनफैक्ट फ्रांस से भी लोग हैं जो कि ट्विंस है, वो भी यहाँ पे डिफेंस आ, इस सेलिब्रेशन के अंदर शामिल हो रहे हैं। ओके, तो आ, तो ये यहाँ पे दिखाया गया है, मतलब नाइजीरिया के पास में लागोस से सौ डेढ़ सौ किलोमीटर एक दूर एक सिटी है, इसको बोलते हैं इग्बो ओरा नाम की एक सिटी है, है ना, सौ डेढ़ सौ किलोमीटर है नाइजीरिया की जो क्या, कैपिटल है, लार्जेस्ट सिटी है लागोस, मतलब सबसे बड़ी सिटी है, उससे सौ डेढ़ सौ किलोमीटर दूर है। ठीक है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। चलिए ये देखिए नाइजीरिया के बारे में, ये देखिए इसकी यहाँ पर है सिटी। ऑलराइट, आगे बात करते हैं पेज नंबर 21। यहाँ पे स्पोर्ट्स के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभिनव बिंद्रा के बाद में बहुत साल निकल गए अभिनव बिंद्रा को, आपको मालूम है स्पोर्ट्स छोड़े हुए, तो 16 साल के बाद में राइफल इवेंट के अंदर कोई वर्ल्ड चैंपियन है जो कि हमको मिला है। और कौन मिला है? हमारे 18 साल के दोस्तों प्लेयर जिनका नाम है रुद्राक्ष पाटिल। तो रुद्राक्ष पाटिल 18 साल के, 13 साल में इन्होंने दोस्तों शूटिंग स्टार्ट करी और गिटार के बैग के अंदर जो है वो गन को डाल के प्रैक्टिस करने जाया करते थे। ओके, इधर से उधर, इधर से उधर, और अब देखिए 5-6 सालों के अंदर बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट है जो कि इन्होंने दिया और वर्ल्ड चैंपियन बन के साथ में ओलंपिक के अंदर भी क्वालिफाई है जो कि इन्होंने कर लिया है। ओके, चलिए आगे बात करते हैं फाइनेंशियल एक्सप्रेस की। यहाँ पर बात करेंगे इंपॉर्टेंट जो है किसको लेकर, हमारे डिजिटल एग्रीकल्चर स्कीम्स को लेकर। देखो सरकार ने है ना कई सारे ऐसी स्कीम लॉन्च करी है ताकि एग्रीकल्चर की प्रोडक्टिविटी को हम लोग बढ़ा सके, फार्मर की इनकम को बढ़ा सके। अब इसको दोनों चीजों को करने के लिए सरकार ने क्या किया है, डिजिटल रास्ता अपनाया है कि कैसे हम लोग डिजिटल बन के फार्मर की प्रोडक्टिविटी और इनकम को बढ़ा सकते हैं। अब इसके लिए उन्होंने क्या किया है, कुछ एक स्टेप्स है जो कि लिए हैं, जैसे कि भाई ड्रोन का यूज है जो कि बढ़ा दो, एक प्लेटफॉर्म बना दो जहां पे लोग सामान खरीद सके, बेच सके, है ना, इस तरह के कुछ इनिशिएटिव है जो कि लॉन्च करे हैं। अब ये कितने फ्रूटफुल होंगे, इनकम बढ़ेगी नहीं बढ़ेगी, कितनी प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, ये तो आने वाले सालों में जब हमारे पास डाटा आएगा और पूरे के पूरी चीजें अकाउंटेबिलिटी और ट्रांसपेरेंसी के साथ में पता लगेगी, तब जाके हमें डिफाइन हो पाएगा। समझ गए? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सरकार ने एक ई नैम नाम का पोर्टल है जो कि लॉन्च किया था, इसको है ना, इलेक्ट्रॉनिक नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट। तो इलेक्ट्रॉनिक मार्केट की एक प्लेस है जो कि बनाई थी जहां पे कोई भी फार्मर अपने प्रोड्यूस को सेल कर सकता है, कोई भी बायर खरीद सकता है। यहाँ पे 1200 मंडीज 22 राज्य और यूटी के अंदर जो है वो एक साथ मर्ज करके बनाई गई थी। यहाँ पे 2 करोड़ के आसपास फार्मर और मतलब नियर बाय 2 लाख के आसपास ट्रेडर है जो कि रजिस्टर्ड है। 41 सर्विस यहाँ पे दी जा रही है, transportation, trading, where housing, market के इंफॉर्मेशन, ये सब, ठीक है। तो अभी तक पे जो यहाँ पे टोटल बिजनेस हुआ है ना, वो तो खैर कोई बहुत ज्यादा नहीं हुआ है, मीडियम लेवल का हुआ है, 2 ट्रिलियन रुपीस का हुआ है जब से इसको लॉन्च किया है। इंटरेस्ट रेट ट्रेड जो फैसिलिटी है वो यहाँ पे ज्यादा लोगों ने अडॉप्ट नहीं करी। तो ये तो ई नैम के बारे में है।
ड्रोन्स के बारे में बात करें तो आने वाले कुछ दिनों के अंदर बोला जा रहा है कि ड्रोन्स हम लोग 2000, ये देखिए 3000 ड्रोन है जो कि ऑपरेशन में होंगे 2023 तक। 3000 ड्रोन आपको एग्रीकल्चर में देखने को मिलेंगे। अब इससे होगा क्या दोस्तों, इससे सॉइल के न्यूट्रिशन और पेस्टिसाइड है ना, इसके अंदर हम लोग ड्रोन से क्या कर सकते हैं, छिड़काव कर सकते हैं। इससे बोला जा रहा है कि 20% जो कॉस्ट होगी फार्मर की प्रोड्यूस करने की वो क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। और जो हेल्थ हजार्ड है, जो हमारे हेल्थ के ऊपर जो दिक्कत होती है, समस्या होती है, है ना, केमिकल्स के स्प्रे करने की, वो सब भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। ठीक है, ये चीजें जो कि इसके अंदर बताई गई है। आगे बात करते हैं, क्या जो ड्रोन की कॉस्ट है क्या वो जस्टिफाई करेगी एग्रीकल्चर के अंदर, ये बात भी बोली गई है। तो पीएलआई जो प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम है, जिसमें 3 साल के लिए 120 करोड़ रुपए जो है वो रिलीज करे गए हैं, ताकि जो ड्रोन बनाएंगे उनको हम लोग 120 करोड़ रुपए वापस कर देंगे अगर वो प्रोडक्शन ज्यादा करते हैं तो, है ना। तो कॉस्ट जो एक ड्रोन की आ रही है वो 7 से 8 लाख रुपए आ रही है। ओके, समझ रहे हो? तो 7 से 8 लाख रुपए क्या लगा के आ, जो यहाँ पे स्प्रे करेंगे हम लोग न्यूट्रिशन और पेस्टिसाइड का, उससे कितना जस्टिफाई हो पाएगा, ये तो फिर आने वाले दिनों के अंदर सरकार बोल रही है कि 7 से 8 लाख रुपए कोई बड़ा कॉस्ट नहीं है, हम इसको इजीली मैनेज कर लेंगे। ओके, 700 बिलियन डॉलर का एनुअल टारगेट है जो कि एग्रीकल्चर कम्युनिटीज बेचकर, बेचना खरीदने का जो है वो यहाँ पे एनुअल ट्रेड है, जो कि आ, मतलब 700 बिलियन डॉलर का एनुअल ट्रेड है जो कि हमारे यहाँ पे एग्रीकल्चर का होता है, है ना। और 11 करोड़ ऐसे फार्मर्स हैं जो कि रजिस्टर्ड है दोस्तों एग्री स्टैक प्लेटफॉर्म पे। अभी एग्री स्टैक प्लेटफॉर्म भी समझ लो क्या होता है। देखो हमने यहाँ पे एक वेब बेस्ड एप्लीकेशन लॉन्च करी है वेबसाइट के ऊपर, एग्रीटेक, एग्री स्टैक। तो एग्री स्टैक क्या है, इसमें सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी एग्रीकल्चर से संबंधित। एग्री स्टैक में जैसे कि फॉर एग्जांपल आपके जो बीज होते हैं उसकी इंफॉर्मेशन है, कौन सी प्रैक्टिस आप एग्रीकल्चर फार्मिंग की कौन सी बेस्ट प्रैक्टिस है जो कि कहां पे कर सकते हो वो बता रखा है। इसके अलावा कौन से क्रॉप यहाँ पे मैक्सिमम आपको प्रोडक्शन देंगे, वेदर कैसा होगा, एग्रीकल्चर के अंदर लोन कहां से मिलेगा, इंश्योरेंस कहां से मिलेगा, ये सारा का सारा जो डाटा है ना वो एग्रीस्टैक करके एक पोर्टल है जो सरकार ने बनाया था उसके ऊपर डाल रखा है। ओके, सॉइल के हेल्थ कार्ड के इंफॉर्मेशन, क्रॉप के फार्मर्स को इंफॉर्मेशन, क्रॉप इंश्योरेंस के, कंपनसेशन के, सेटलमेंट के, क्लेम के, ये सारी इंफॉर्मेशन इसके ऊपर डाल रखी है। इसके ऊपर दोस्तों टोटल अभी तक क्या 11 करोड़ के आसपास किसान है जो कि इस पे रजिस्टर्ड है, ये बात भी यहाँ पे बताई गई है। समझ गए मेरी बात? चलिए ठीक है। इसके अलावा कर्नाटका के अंदर एक फ्रूट्स नाम का मॉडल भी बनाया गया है, तो है ना, ये भी काफी अच्छा मॉडल है जो कि बताया जा रहा है। कर्नाटका ने farmer registration and unified beneficiary information system, तो इसका नाम है फ्रूट सॉफ्टवेयर। मतलब फ्रूट्स का मतलब अपने फल से संबंधित नहीं है, फ्रूट्स का फुल फॉर्म है farmer registration and unified बेनिफिशियरी इंफॉर्मेशन सिस्टम, ये सॉफ्टवेयर का नाम है। सिंगल विंडो है जहां पे गवर्नमेंट की सारी स्कीम, गवर्नमेंट के सारे बेनिफिट, ये सब जो है वो आधार कार्ड डालते ही किसान को कौन सा मिलेगा नहीं मिलेगा वो सारा का सारा वहां पे बना रखा है, ठीक है। इसके अलावा उसी पूरे डेटाबेस को भूमि पोर्टल से भी वो किया गया है, मर्ज किया गया है ताकि इंटीग्रेट कर सके, जमीन की इंफॉर्मेशन भी प्रॉपरली डाल सके, है ना। तो ये फ्रूट इनिशिएटिव कर्नाटका का है और काफी आ, अच्छा है जो कि वहां पे चल रहा है, ठीक है। तो इसी से ही जो है एग्रीस्टैक जो नेशनल लेवल का प्लेटफॉर्म बना है ना, वो उसी से इंस्पायर है एक्चुअली, समझ गए। चलिए आगे बात करते हैं पेज नंबर 10, यहाँ पे डिस्कशन करेंगे कोल इंडिया को लेकर। तो कोल इंडिया दोस्तों नियर बाय उनका टारगेट है कि आने वाले कुछ सालों में तीन हजार मेगावाट का प्रोडक्शन करें सोलार का, जिसमें से एक हजार मेगावाट का प्रोडक्शन का दोस्तों जो उन्होंने टाई अप किया है वो किसके साथ में, राजस्थान के साथ में कर लिया। आठ हजार करोड़ का सोलर प्रोजेक्ट है और 1190 मेगावाट का सोलर पावर प्रोजेक्ट है जो कि राजस्थान राज्य विद्युत उत्पादन निगम जो है, है ना, राजस्थान की जो body R R V U N L उसके साथ में मिलकर है जो कि ये लोग कर रहे हैं। इस प्रकार का पहला किसी राज्य के साथ में दोस्तों प्रोजेक्ट है जो कि कोल इंडिया कर रहा है, है ना। काफी 8000 करोड़ का काफी बड़ा प्रोजेक्ट है। कहां पे लाया जा रहा है इसको दोस्तों? बीकानेर में लाया जा रहा है। कहां पे? बीकानेर में। प्रोजेक्ट क्या 24 मंथ के अंदर जो है इसको स्टार्ट करने के लिए कोल इंडिया के द्वारा बोला गया है, ठीक है। तो कोल इंडिया का टारगेट ये था कि भाई 3000, ये देखिए 3000 मेगावाट का है ना सोलर कैपेसिटी है जो कि 2024 तक हम लोग बिल्ड कर लें, और उसमें से ऑलमोस्ट जो है वो 30-40% तो अभी राजस्थान के साथ में जो है ये लोग प्लान कर गए हैं, ठीक है। तो आपसे पेपर में यही पूछेंगे कहां पर लॉन्च हुआ है और किसके साथ में किया गया है, कौन से राज्य में किया गया है, है ना, ये सब ध्यान रखिएगा। आगे बात करें जनसत्ता की, तो यहाँ पर दोस्तों आपको मालूम है अभी साइरस मिस्त्री की डेथ हो गई थी कुछ टाइम पहले रोड एक्सीडेंट में। पीछे वाले लोग जो बैठे हुए थे उनकी डेथ हो गई थी क्योंकि उन्होंने पीछे की सीट बेल्ट नहीं पहनी थी। काफी डिस्कशन हुआ कि हमारे देश में कंपलसरी है नहीं है। फिर बाद में दोस्तों लॉज सामने आए तो पता लगा हमारे देश में तो पहले से ही लॉ बना हुआ है कि पीछे की सीट बेल्ट जो है वो कंपलसरी है, अगर आप नहीं लगाओगे तो हजार रुपए का चालान लगेगा अगर आप फोर व्हीलर में। आगे वालों के लिए तो है ही है, लेकिन पीछे वालों के लिए भी कंपलसरी अकॉर्डिंग टू द लॉ. लेकिन बस हम लोग यहाँ पे ध्यान देते नहीं है, इसलिए हमारे यहाँ पे पीछे वाले लोग पहनते नहीं है। अभी मुंबई में दोस्तों 1 नवंबर से कंपलसरी किया जा रहा है। कंपलसरी मतलब कंपलसरी तो है, लेकिन उसमें फिर चालान ठोकना चालू करेंगे। तो अब ये बोल रहे हैं कि भाई अब इसको स्ट्रिक्टली जो है वो फॉलो किया जाएगा, समझ गए मेरी बात। तो मुंबई में 1 नवंबर से वाहन चालकों और सह यात्रियों को सीट बेल्ट लगाना अनिवार्य है, जो कि कर दिया गया है, है ना। मोटर व्हीकल अधिनियम 190, 194 बी जो है उसके तहत है दोस्तों, जो कि इसको सख्त कार्रवाई भी की जाएगी और इसमें चालान भी ठोका जाएगा और सीट बेल्ट लगाना पीछे और आगे दोनों वालों के लिए इंपॉर्टेंट हो चुका है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं sixth summit conference on CICA। देखो ये जो CICA की जो ये कॉन्फ्रेंस है ना, इसका फुल फॉर्म क्या है? Conference on interaction and confidence building measure in Asia. बहुत ही नाम सुना नहीं होगा आपने, पहली बार सुना होगा इस कॉन्फ्रेंस का।
CICA बहुत ही कई बार मतलब रेयरली दो साल में तीन साल में इस तरीके से होती है। तो ये जो CICA की जो कॉन्फ्रेंस है ना, अभी ये अस्ताना कजाकिस्तान के अंदर हुई है। हम लोग इसके one of the founding member में से एक है। CICA एक इंटर गवर्नमेंटल फोरम है जो एशिया के लिए क्या करता है, पीस सिक्योरिटी की बात करता है। पहली बार इसका आइडिया कजाकिस्तान के जो फर्स्ट प्रेसिडेंट थे नूर सुल्तान, जिनके नाम पे अभी कैपिटल भी रखी गई है, तो 1992 के अंदर उन्होंने यूएन के अंदर ये बात बोली थी कि हमने एक क्या करना चाहिए, एशिया के लिए भी एक सबमिट करना चाहिए सी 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 आई सी ए नाम का। तो ये सबमिट फाइनली दोस्तों 1992 में बोला गया था, लेकिन पहली बार 2002 में 10 साल बाद जो कि हुआ। यहाँ पे क्या होता है, CICA में हेड ऑफ द स्टेट और हेड ऑफ द गवर्नमेंट, मतलब हर एशिया के जो कंट्री के जो गवर्नमेंट के लोग हैं वो आते हैं। चार साल में ये सबमिट है जो कि नॉर्मली करवाया जाता है। इनके जो फाइनेंस मिनिस्टर्स हैं, उन CICA के जो कंट्रीज हैं मेंबर, उनमें फाइनेंस मिनिस्टर में हर दो साल के अंदर करवाया जाता है। ठीक है, इसका जो सेक्रेटरीट है वो कहां पर है CICA का, वो अल्माटी कजाकिस्तान के अंदर ही देखने को मिलता है। ठीक है गाइस, ये सारे के सारे आप देख सकते हो 27 कंट्रीज हैं जो कि इसके मेंबर हैं, मेजरली एशियन कंट्रीज ही जो इसके मेंबर आपको देखने को मिलेंगे। ऑलराइट, चलिए आगे बात करते हैं इंटरनेशनल माइग्रेशन आउटलुक 2022 का। कितने लोग, आपको मालूम है ना कि हमारे यहाँ से बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कि फॉरेन में पढ़ने जाते हैं और फिर लौट के नहीं आते हैं। <laughs> ठीक है, बाहर की कंट्रीज की जो डेवलप कंट्रीज की जो लाइफस्टाइल है, मतलब वो इतनी ज्यादा अमेजिंग ऑफर करते हैं वो लोग कि बंदा सोचता है कि क्या ही करना है वहां जाके। मतलब कोई देश प्रेमी है, कोई कुछ करना चाहता है तो बात अलग है, या कोई फ्रस्ट्रेट हो चुका है तो बात अलग है विदेश से। बाकी अदरवाइज लोग आते नहीं है वापस, पूरी कोशिश करते हैं कि किसी प्रकार से वहां पे बस उनको वहां पे सिटीजनशिप वहां के बन जाए, है ना। और कारण भी है, मतलब कभी आप फॉरेन जाओगे तो आपको देखने को मिलेगा कि वहां का जो एक, मतलब अगर आप टैक्सी चला रहे हो, अगर आप वहां पे कहीं क्लब में काम कर रहे हो, कोई बार टेंडर का काम कर रहे हो, तब भी उसकी, उस बंदे की जो लाइफस्टाइल होगी ना, वो लाइफस्टाइल हमारे यहाँ पे बहुत रिच लोगों की होती है। वो सेम लाइफस्टाइल है, मतलब मतलब जैसे कि अगर ओला उबर उबर अगर कोई ड्राइव कर रहा है तो उसके घर वैसा ही होगा जैसे कि आप एक अमीर इंडिया में जो एक है ना करोड़पति है, जो उसके घर जैसा आप सोचते होंगे, उसके बाद जो गाड़ी सोचते होंगे वो सारी गाड़ी उसके पास होगी, घर में सारे संसाधन होंगे, बच्चे ठीक ठाक स्कूल में पढ़ रहे होंगे, ओके, मतलब ऐसी लाइफस्टाइल, मतलब एकदम ओके, सर्दी में गर्मी, घर में गर्मी के टाइम पे सर्दी, एकदम उस तरीके से। और और दूसरी बात कि वहाँ पे काम के अंदर किसी को कोई बुराई में वो नहीं होती है, है ना, तो कोई छोटा बड़ा नहीं समझता है, तो रेस्पेक्ट इक्वली मिलती है। आप कोई भी काम करो, ये बहुत ही अच्छी बात है, ये हमें भी हमारे हैबिट में इनकलकेट करना चाहिए कि है ना, लोग बोलते हैं कि है ना, अरे वो तो रिक्शे वाला का बेटा था, अरे तो मतलब रिक्शे वाला का बेटा था तो आप रिक्शे वाले को ऐसे क्यों डिफाइन कर रहे हो कि वो आ, कि उसकी आइडेंटिटी ऐसे काम की कि उसने जिंदगी में कुछ किया नहीं इसलिए रिक्शा चला रहा है। तो डेफिनेटली अब जो भी उसने जिंदगी में किया है नहीं किया है, ये उसका पर्सनल एक वो है, समझ रहे हो? तो मतलब किसी भी काम को इस तरीके से नहीं समझना चाहिए कि यार नहीं ये काम बहुत ही छोटा है, काम बड़ा है। वो उसकी इंडिविजुअल लाइफ है, उसने जो कर रहा है वो कर रहा है। और एंड ऑफ द डे आप और मैं ये डिसाइड नहीं करते कि कौन सा काम छोटा है कौन सा काम बड़ा है, ये डिफाइन नहीं करना चाहिए। तो बाहर के कंट्रीज में करते नहीं है, इसलिए लोगों की डिग्निटी मेंटेन रहती है और इसलिए वो सभी काम करने में कंफर्टेबल भी रहते हैं और हैप्पीली जीते भी हैं उस काम के साथ में, है ना। ये तो कभी पॉसिबल ही नहीं हो सकता ना जिंदगी में कि हर आदमी जो है वो यूपीएससी क्रैक करे या हर आदमी माइक्रोसॉफ्ट या गूगल में जॉब करे, हर आदमी एंटरप्रेन्योर बन जाए। बस आपको अपने आप को इंप्रूव करना होता है और आपकी अपनी कैपेसिटी पता करनी होती है कहाँ पे आप अच्छा कर सकते हो, ठीक है। चलिए ये वाली बात हो गई। अब यहाँ पे क्या होता है कि इसलिए दोस्तों माइग्रेशन जो है ना वो बहुत ज्यादा है। तो हमारे इंडिया और चाइना मैक्सिमम तो पूरी दुनिया से जितने लोग दूसरे देशों में सेटल होते हैं, हमारे इंडियंस उतने लोग सेटल होते हैं, ओके। और अगर आप देखोगे कि 20 से 30% ऐसे टोटल बच्चे जो गए पढ़ने वो वापस ही नहीं लौट के आए। चाइना के भी नियर बाय 10% ऐसे हैं। तो चाइना में भी सेम सी कहानी है, कंपटीशन और ये लोगों को जज करना ये बहुत ज्यादा है वहां पर भी। तो इंटरनेशनल माइग्रेशन आउटलुक 2022 है जो कि रिसेंटली रिलीज हुआ और इसको रिलीज किसके द्वारा किया गया है? OECD के द्वारा। OECD क्या है? Organisation for Economic Cooperation and Development, OECD, ठीक है, उसके द्वारा रिलीज है जो कि किया गया। और मैंने बताया था ना, मैंने कुछ टाइम पहले आपको एक ऑस्ट्रेलिया का एक्सपीरियंस बताया था शायद, कि वहां पे <laughs> हमारे कई सारे हमारे इंडियंस है जो कि है ना, जो वहां पे शीप होती है और जो भेड़ होती है ये सब है ना, उनको घुमाने का काम करते हैं, क्योंकि वुल का बहुत बड़ा काम होता है ऑस्ट्रेलिया के अंदर, काफ़ी एक्सपोर्ट करते हैं वो लोग। तो वहाँ पे 30 या 40 डॉलर पर आवर के हिसाब से उनको पे होता है। तो और कई लोग क्या है जो कि उनको मेन सिटीज़ में अगर काम नहीं मिलता है तो वो दूर जाके काम करते हैं, मतलब 30-40 डॉलर पर आवर। तो अगर 6 घंटे का भी काम मिलता है तो कितने हो गए? 2400 डॉलर। 2400 मल्टीप्लाई कर लो, मतलब जो भी है। तो वो अपनी स्टडीज भी पूरी कर लेते हैं, इंडिया में अपने घर वालों को भी पैसे भेज देते हैं, मतलब इस तरीके से काम चला लेते हैं। और फिर वहाँ पे सेटल होने का भी कुछ ना कुछ जुगाड़ कर लेते हैं, क्योंकि जब आप जितना वहाँ पे ऐसे काम करते हो, जैसे कि आप आ, अगर आप बाबा का काम कर रहे हो, अगर आप ब्लैक स्मिथ का काम कर रहे हो, है ना, गोल्ड स्मिथ का काम कर रहे हो, ये वाला काम कर रहे हो, तो इनमें आपको ज़्यादा पॉइंट मिलते हैं आपको वहाँ पे सिटीजनशिप के लिए, क्योंकि लोग बहुत कम है, है ना। ये सब स्किल्ड वाले, मतलब इस प्रोफेशनल कोर्सेज वाले लोग <laughs> बहुत कम है। लोग मेजरली म्यूजिक, स्पोर्ट्स, इनके अंदर ज़्यादा इन्वॉल्व रहते हैं। चलिए ठीक है, OECD के बारे में बात करें तो 1948 के अंदर स्टैब्लिशमेंट हुआ, उसके बाद में वापस रीस्टैब्लिशमेंट 61 में किया गया। 38 कंट्रीज के मेंबर हैं और कॉर्मैन इसके अभी सेक्रेटरी जनरल है। इसके अलावा हेडक्वार्टर कहां पर? पेरिस के अंदर इसका हेडक्वार्टर है। आप देखोगे OECD कौन कौन से कंट्रीज के बारे में बात की जा रही है, Australia, ये देखिए ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, तस्मानिया, ये तो नीचे वाले हो गए, जापान वाला, कोरिया, ये पूरा यूरोपियन है, और साथ में आपका अमेरिका, कनाडा, ये सारे कंट्रीज है ना। तो मेजरली मेजरली जो डेवलप कंट्रीज है वो यहाँ पे ओईसीडी के अंदर मेंबर आपको देखने को मिलते हैं। ये आप मैप देख सकते हो। तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करें तो कोविड के टाइम पे तो बहुत कम लोगों ने माइग्रेशन हुआ था, लेकिन धीरे धीरे दोस्तों कोविड के बाद से 22% वापस से माइग्रेशन 2021 में बढ़ गया। इसमें मैक्सिमम जो माइग्रेशन है वो फैमिली माइग्रेशन है। ओके, तो 40% है जो कि ज्यादा बढ़ गया। लार्जेस्ट कैटेगरी है जो कि इनफ्लो का देखने को मिला है। और 40 लाख ऐसे इंटरनेशनल स्टूडेंट है जो कि ओईसीडी कंट्रीज में पढ़ने के लिए एनरोल हुए, है ना, जिसमें सबसे ज्यादा कहां पर गए लोग पढ़ने के लिए, यूएसए में, यूके में और ऑस्ट्रेलिया में। तीन कंट्रीज में सबसे ज्यादा, है ना, ठीक है, कंट्रीज में लोग पढ़ने जाते हैं। अब इसमें से बात करें तो 22% चाइना के स्टूडेंट और 10% इंडिया के स्टूडेंट, ये लार्जेस्ट शेयर है फॉरेन स्टूडेंट का ओईसीडी कंट्रीज में। सबसे ज्यादा चाइना स्टूडेंट और सेकंड नंबर पे इंडिया के। अभी जयशंकर जी ने दोस्तों काफी इसके ऊपर प्रोटेस्ट भी किया था, है ना, अमेरिका को बोला था, अमेरिका ने हमारे बहुत सारे स्टूडेंट वीजा है जो कि अभी अटका रखे हैं मतलब, तो और हमारे यहाँ पे टाइम दिखा रखा है कि छह महीने बाद ओपन होंगे वीजा, एक साल बाद ओपन होंगे, मतलब एक एक साल बाद तो बच्चा एक साल तो यहीं पे निकल गया पढ़ने, एक साल कैसे जा पाएगा अमेरिका। तो जयशंकर जी ने बोला था कि भाई चाइनीज बच्चों को तो आप एक एक दो दो दिन के अंदर वीजा अवेलेबल करवा रहे हो और हमारे यहाँ पे आप छह छह महीने का टाइम दिखा रहे हो, तो उसको लेकर काफी स्ट्रिक्ट प्रोटेस्ट है जो कि किया गया था। अभी वैसे मेरे भी कई सारे नोन लोग हैं जो कि अमेरिका जाना चाह रहे हैं, लेकिन आ, उनको वीजा ही नहीं मिल पा रहा, वीजा की बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो रखी है, बहुत सारे एप्लीकेशन पेंडिंग पड़े हुए हैं। चलिए ठीक है, तो चाइना और इंडिया मैक्सिमम बच्चे यही है जो कि ओईसीडी कंट्रीज के अंदर जाते हैं, और 20 से 29 साल के जो बच्चे हैं मैक्सिमम वही आपको पढ़ने के लिए देखने को मिलेंगे। इंडियन स्टूडेंट जो है वो हायर स्टे रहते हैं, वो अगर पूरे इंटरनेशनल स्टूडेंट मिला लो उनसे ज्यादा टाइम तक इंडियन स्टूडेंट है जो कि फॉरेन में रहते हैं। ओईसीडी के बारे में मैं आपको बता चुका हूं ऑलरेडी, ठीक है। OECD countries majorly high income economies है, जहां पे एसडीआई में बहुत आगे हैं, डेवलपमेंट डेवलप कंट्रीज है जो कि मेजरली माने जाते हैं, ठीक है। चलिए, हम लोग ओईसीडी के मेंबर नहीं है, लेकिन इकोनॉमिकली इकोनॉमिक पार्टनर हम लोग ओईसीडी कंट्रीज के काफी बड़े हैं। अब क्या होता है, माइग्रेशन कई प्रकार का होता है। एक होता है स्टेप माइग्रेशन, एक होता है सर्कुलर माइग्रेशन। सर्कुलर में आप जाके घूम के वापस से आ जाते हो, है ना। स्टेप माइग्रेशन में क्या होता है, आप कुछ टाइम तक के लिए सेटल होने जाते हो। सीजनल में क्या होता है, एक सीजन में जाते हो। रिटर्न माइग्रेशन में आप जाके वापस आ जाते हो। चेन के अंदर एक साइक्लिकल चेन बन जाती है, डिफरेंट स्टेजेस के अंदर इंसान अलग अलग कंट्री में जाता रहता है। ओके, अब एक वॉलंटरीली होता है कि एक इंसान अपने फ्री विल के हिसाब से जाता है घूमने के लिए, पढ़ाई करने के लिए, बिजनेस के लिए, सेटल होने के लिए, है ना। और एक होता है इनवॉलेंट्री माइग्रेशन, जहां पे इंसान फोर्सफुली अपना घर छोड़ के दूसरे कंट्री में जाने पे मजबूर होता है। हो सकता है वो फ्लड की वजह से हो सकता है एनवायरमेंट, पॉलिटिकल सिचुएशन, वॉर, इनके वजह से भी उसको माइग्रेशन करना पड़ता है। ठीक है गाइस, चलिए आगे बात करते हैं इंडियन स्पेस इकोसिस्टम को लेकर। जैसा कि मैंने आपको बताया, हम लोग बात करेंगे इंडियन स्पेस इकोसिस्टम के बारे में। तो अभी रिसेंटली क्या हो गया है कि इंडियन स्पेस एसोसिएशन जो है ना, इसको एक साल हो चुका है।
तो हमने क्या किया, एक कंक्लेव करवाया जहां पे ये डिस्कस किया गया कि कैसे हमारे स्पेस इकोसिस्टम को आगे बढ़ाया जा सकता है। मतलब हम लोग बहुत अमेजिंग ग्रोथ कर रहे हैं, ऐसी बात नहीं है स्पेस के अंदर। तेरह बिलियन डॉलर का दोस्तों इकोनॉमी है जो कि 2025 तक टच कर जाएगी अकॉर्डिंग टू द रिपोर्ट। और हमारी जो एनुअल ग्रोथ है वो कितनी, तेरह परसेंट के आसपास ग्रोथ है जो कि स्पेस लॉन्च सेगमेंट में अगर हम लोग देखें तो, है ना, प्राइवेट पार्टिसिपेशन बढ़ रहा है, latest technology adoption, low cost के अंदर हम लोग लॉन्च भी जो है वो अभी कर रहे हैं। ठीक है गाइज, चलिए तो हमारे जो सैटेलाइट सर्विस जो है ना, ये अभी तक का सबसे लार्जेस्ट सेगमेंट है अगर स्पेस इकोनॉमी में बात करें तो। ओके, मतलब सबसे ज्यादा हम लोग सैटेलाइट के ऊपर फोकस है हमारा। हालांकि और भी स्पेस टेक्नोलॉजी में और भी बहुत सारे काम होते हैं, है ना, लेकिन इसमें जो सैटेलाइट सर्विस है वो हमारा मैक्सिमम है। मतलब तो काफी अच्छा बिजनेस है जो कि हम लोग मैन्युफैक्चरिंग अपॉर्चुनिटी बहुत ज्यादा है। मतलब तेरह में से तीन बिलियन तो 2025 तक सिर्फ सैटेलाइट मैन्युफैक्चरिंग पोटेंशियल देखने को मिलेगा। ओके, तो ये जो इंडियन स्पेस ऑर्गेनाइजेशन है, एसोसिएशन है, 2021 में लॉन्च हुई थी। इसके अंदर स्पेस के जो भी कंपनीज है, सैटेलाइट कंपनीज है, उन सबका एक प्लेटफॉर्म है जो कि बनाए, मतलब एक ग्रुप है जो कि बनाया गया, एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई जहां पे हम लोग हम क्या कर रहे हैं, सेल्फ रिलायंट होने की कोशिश कर रहे हैं स्पेस टेक्नोलॉजी के अंदर। हम लोग हम इंडिया को कैसे आगे लेके जा सकते हैं उसके ऊपर ये काम है जो कि कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसरो ने एनुअल बजट जो है चौदह पंद्रह हजार करोड़ का है मतलब, और मैक्सिमम इसमें रॉकेट और सैटेलाइट को बनाने में पैसा जाता है। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, प्राइवेट पार्टिसिपेशन लाके क्या कर रहे हैं, स्पेस इकोनॉमी को थोड़ा कॉस्ट इफेक्टिवली भी बना ले, रीयूजेबल बना ले और ज्यादा सैटेलाइट भेज सके, उसके ऊपर काम कर रहे हैं। ठीक है गाइस, चलिए इन स्पेस करके हमारी एक ऑर्गेनाइजेशन है, तो ये भी क्या प्राइवेट कंपनीज के साथ में मिलकर काम करती है। वैसे न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड है, ये भी इसी के ऊपर काम करती है कि किस तरीके से इसरो कमर्शियल पर्पस में काम कर सके। करंट अफेयर शॉर्ट्स के बारे में बात करें तो नेशनल कॉन्फ्रेंस ऑन स्किलिंग है ना, ये गर्ल्स की स्किल के ऊपर काम करने के लिए बोला गया है वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट के मंत्रालय के द्वारा। ये लोग क्या कर रहे हैं, इनिशिएटिव लॉन्च कर रहे हैं, बेटियां बने कौशल। ठीक है, ये इन्होंने कैंपेन है जो कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के ओकेजन पे गर्ल चाइल्ड डे के ऊपर ग्यारह अक्टूबर को लॉन्च किया था। मेघालय का फिफ्थ, मेघालय में फिफ्थ एडिशन जो मेघ कायक फेस्टिवल है वो अभी दोस्तों स्टार्ट हो रहा है। इसको बोलते हैं कायाकिंग, है ना। ये क्या होता है, एक आदमी होता है जो कि इसके अंदर बैठता है और फिर आ, इसको चलाता है, तो ये कायाकिंग बोलते हैं इसको, है ना। बहुत ही अमेजिंग स्पोर्ट है। और जगह अगर आप देखोगे ना, थोड़ा इसके इवेंट देखोगे तो क्या होता है कि प्रैक्टिस करते हुए लोगों को देखोगे तो बहुत सर्ज आ रहा होता है पानी का, तो पानी के ऊपर नीचे ऊपर नीचे इस तरीके से अकेला बंदा है जो कि चला रहा होता है। ओके, तो यहाँ पे कायक फेस्टिवल है तो वो यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है मेघालय के अंदर। नेक्स्ट टाटा पावर ने पार्टनरशिप किया है स्मार्ट इनोवेशन एनर्जी सॉल्यूशंस को लेकर, एग्रीमेंट किया है स्मार्ट इनोवेशन इंडिया के साथ में, ताकि जॉइंटली एनर्जी एफिशिएंसी सॉल्यूशन को प्रमोट कर सके। वोकैबुलरीज में एनिमा डाइवर्जन का मतलब होता है क्रिटिसाइज करना, डॉटर्ड का मतलब है जो बहुत ही एल्डर होता है, है ना, स्मैटरिंग का मतलब आ, जब किसी को बहुत ही छोटा ज्ञान होता है किसी भी नॉलेज का। और मीड का मतलब है रिवॉर्ड देना, है ना। मैकेब्रा का मतलब होता है कोई बहुत ही ज्यादा डरावना हॉरिफाइंग सीन अगर कोई देख ले तो उसको कहते हैं। फन फैक्ट के बारे में बात करें तो रेड कारपेट के बारे में बात करेंगे। आपको मालूम है कि जब फिल्म स्टार्स किसी भी फेस्टिवल में जाते हैं तो रेड कारपेट बिछाया जाता है, या मूवी का कोई आ, जब है ना उसका फर्स्ट शो होता है तब रेड कारपेट होता है। तो पता है यहाँ पे क्या होता है कि ऐसे कई सारे लोग ट्रेंड होते हैं। There are specially trained people that tell stars where to stop on the red carpet. तो ऐसे कैमरामैन के नीचे कई सारे ऐसे आ, लोग ट्रेन करके भी बिठाए जाते हैं। ये लोग बताते हैं कि भाई आपको कहाँ पे रुकना है, कौन सा नया पोज कर देना है फोटो के लिए, ये सब चीजें भी। तो नए नए तरीके के जॉब्स। आगे बात करते हैं करंट अफेयर कैप्सूल बैच के बारे में। जैसा कि आपको मालूम है इंडिया में किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। फोर नाइनटी नाइन रुपीज इसका कॉस्ट है और एक जितने भी इंडिया में एग्जाम है उन सभी के लिए एग्जाम ओरिएंटेड करंट अफेयर है। एक साल का हम, हम लोग एक हजार क्वेश्चन कवर कर रहे हैं। वीकली टेस्ट भी है, कल इसके अंदर टेस्ट भी होगा, इसके अंदर बायलिंगुअल क्लासेस हैं और ब्रह्मास्त्र बैच आप ज्वाइन कर सकते हैं। आपके सीजीएल की प्रिपरेशन और एफसीआई की प्रिपरेशन के लिए बहुत बड़ा गेम चेंजर है जो कि साबित होने वाला है ये बैच। और आप इसको ज्वाइन करने के लिए class24 ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। उसके ऊपर यहाँ पे एसएससी सेलेक्ट करिए, फिर यहाँ पे ब्रह्मास्त्र सेलेक्ट करिए। आप चाहें तो रीजनिंग, साइंस, करंट अफेयर के बैचेस भी सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पे है ना अबाउट कोर्स में जाके इसकी पूरी इंफॉर्मेशन भी ले सकते हैं। ओके, यहाँ पे स्टडी प्लान भी मिल रहा है आपको, और पूरी क्लासेस मतलब नियर बाय नियर बाय आप मानोगे कोई 400-500 घंटे की क्लासेस है, मतलब उससे भी ज्यादा का तो बहुत पढ़ाया जा रहा है। पहला फोकस ये है कि आपको टीयर वन क्लियर करवाए, फिर टीयर टू क्लियर करवाए। साथ में सीजीएल की टेस्ट सीरीज और सीपीओ की टेस्ट सीरीज भी आप लोगों के पास अवेलेबल है, आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे टेस्ट वाले पे जाइएगा और यहाँ पे सारी टेस्ट सीरीज आपको बहुत ही अच्छी टेस्ट सीरीज है, आप एक बार फ्री टेस्ट लगा के देखिएगा। और आपको पीडीएफ के लिए ऐप डाउनलोड करनी है जहाँ पे क्विज और आपको लाइव सेशन सब कुछ आपको वहाँ पे भी मिल जाता है। और smile for all society dot O R G आप ज्वाइन कर सकते हैं वॉलंटियर बन के या फिर एक हैप्पीनेस सब्सक्राइबर जो है वो बनकर। आज का पहला सवाल है जो कि है प्लेनेट फर्स्ट साइकिलिंग को लेकर। एक वेस्ट मैनेजमेंट सोशल एंटरप्राइज है जो कि काम कर रही है एक सिटी के अंदर, कल बताऊंगा इसके बारे में मंडे को। कोऑपरेटिव्स के बारे में बताना है और ठीक है, ये मैजिक स्किल्स अगर कोई प्रैक्टिस करता है तो उसको, उसको लेकर कौन से लॉज है ये आपको बताना है। सैटेलाइट को लेकर बताना है, स्पेस इकोसिस्टम को लेकर और ओईसीडी कंट्रीज के बारे में बताना है। ठीक है गाइस, तो ये सारे का सारा आज का आपका इंपॉर्टेंट सेशन है। CICA के सेक्रेटरीट के बारे में, कब इसकी शुरुआत हुई ये आपको बताना है। तो ये आज का आपका इंपॉर्टेंट सेशन था। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। ठीक है गाइस, आज के लिए इतना ही। Thank you everyone, good bye and have a nice day.